हेलो दोस्तों, मैं संदीप लोयल आप सभी का hssc Loyal Classes के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने एग्जाम की बढ़िया तैयारी भी कर रहे होंगे। hssc का ग्रुप डी का जो आज 22 अक्टूबर को morning shift में पेपर था, इसका फटाफट से सॉल्यूशन देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले मैथ से स्टार्ट कर लेते हैं। साढ़े नौ रुपये प्रति किलोग्राम वाले गेहूं को किसी अन्य प्रकार के गेहूं में आठ और सात के अनुपात में मिलाया गया। यदि मिश्रण का मूल्य दस रुपये प्रति किलोग्राम तो दूसरे प्रकार के गेहूं का मूल्य प्रति किलोग्राम क्या रहा? मिक्सर एलिगेशन से आसानी से निकाल सकते हो। नौ पॉइंट तीस में था पहला और दस जो है वो दोनों को मिक्स करके दूसरे का मूल्य मानते हैं एक्स, तो ये आठ और सात के अनुपात में था। जब दस में से नौ पॉइंट तीस जाएगा तो पॉइंट सात बचेगा, तो ये रेशियो सेम रहना है, ये पॉइंट आठ होगा। तो इस बार ये माइनस हुआ था, तो अब की बार x में से दस माइनस करेंगे तो पॉइंट आठ बचना चाहिए, तो ये कितना रहेगा दस पॉइंट आठ। तो ऑप्शन डी सही आंसर होगा। ए और बी के प्रत्येक पद में जोड़ी जाने वाली संख्या जिससे अनुपात सी और अनुपात डी प्राप्त हो जाए, तो ए अनुपात बी ये है, प्रत्येक पद में x जोड़ दिया है और इक्वल में है सी बटे डी। बस यहाँ से आप सबको जो है क्रॉस मल्टीप्लाई करवानी है और उसके बाद यहाँ से x की वैल्यू आपको निकाल लेनी है। ठीक है, x को एक साथ इकट्ठा कर लेना है। जैसे यहाँ पे ए डी है, ये सी बी साइड आएगा माइनस होगा, इक्वल में सी एक्स है, ये प्लस का डी एक्स जाएगा माइनस हो जाएगा। यहाँ से x को कॉमन लो तो सी माइनस डी बचा और इसके डिवाइड में सी माइनस डी आ जाएगा, तो सी माइनस डी जिसके डिवाइड में है ये पहला ऑप्शन सही आंसर होगा जिसने ये करा है। पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या जो बारह पंद्रह अठारह से भाग हो, तो बारह पंद्रह अठारह का एलसीएम एक सौ अस्सी और एक सौ अस्सी से डिवाइड होने वाली सबसे छोटी संख्या पांच अंकों की दस हज़ार अस्सी, ऑप्शन एक सही हो जाएगा। यहाँ पे x बटे x minus one plus one बटे x plus one plus two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर, पहले इसको सोल्व करिएगा, उसके बाद फिर बाकी दो रकमें जो बच जाएंगे उनको सोल्व करोगे। जिसने ऑप्शन एक करा है उसका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन दो। चलो नेक्स्ट पे आ जाओ। तीन और पाँच के अनुपात में विभाजित किया जाता है तो बड़ा भाग पिचहत्तर है, बड़ा भाग पाँच है, पाँच की वैल्यू पिचहत्तर है, पाँच की वैल्यू पिचहत्तर का मतलब कितना मल्टीपल है, पाँच गुणा है। दोनों तीन और पाँच आठ, आठ को पाँच से मल्टीप्लाई, सॉरी पाँच की वैल्यू पिचहत्तर है तो कितना मल्टीप्लाई है, पंद्रह मल्टीप्लाई है। तीन और पाँच आठ, आठ और पंद्रह से मल्टीप्लाई एक सौ बीस इसने करा वो सही होगा। ए और बी ने पिचासी हज़ार और पंद्रह हज़ार रुपये लगाए हैं, एक साल के बाद इनको ब्याज मिलता है तो ब्याज किस अनुपात में होगा? भाई जिस अनुपात में पैसा लगाया है उसी अनुपात में ब्याज मिलेगा। पाँच की टेबल पे सत्रह पे कटा, पाँच की टेबल पे तीन पे कटा, सत्रह अनुपात तीन, ऑप्शन एक सही हो जाएगा। आठ हज़ार की राशि पाँच प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्षों में बानवे सौ इकसठ हो जाएगी, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित है। चक्रवृद्धि ब्याज है पाँच परसेंट, पहले साल का ब्याज कितना होगा चार सौ, दूसरे साल आठ हज़ार पे मिलेगा चार सौ, इस चार सौ पे कितना मिला चार पाँच बीस, तीसरे साल आठ हज़ार पे कितना मिला चार सौ, इस चार सौ पे कितना मिला बीस, इस चार सौ पे मिला बीस और एक इस बीस पे मिला एक, तो ये बन गया है बारह सौ इकसठ रुपये और इसमें जोड़ दोगे आठ हज़ार में तो बन जाएगा बानवे सौ इकसठ, तीन साल सही आंसर होगा।
एक मोटर वाहक दो शहरों जिनके बीच की दूरी पैंसठ किलोमीटर है के बीच दो घंटे दस मिनट का समय लगाता है, तो गति जो है मीटर प्रति मिनट निकालो। पहले तो आप इसको सिंपली जो है, पहले तो दो घंटे दस मिनट को दो घंटे प्लस में दस मिनट है, दस मिनट को घंटे में कन्वर्ट करोगे, साठ से डिवाइड करोगे, जीरो से जीरो, छः दूनी बारह और एक तेरह, तेरह बटे छः घंटे हो गए हैं। और पैंसठ को आप इसको कन्वर्ट कर लोगे, पैंसठ बटे तेरह और ये छः, डिवाइड का ऊपर चला जाएगा ना, तेरह पाँच पैंसठ, पाँच छः के तीस, तो तीस किलोमीटर प्रति घंटे आ गई है। इसको मीटर प्रति मिनट में आप सबको यहाँ पे डिवाइड करना था, पाँच सौ सही आंसर हो जाएगा। बीस और दस प्रतिशत की दो क्रमिक बट्टों के तुल्य एकल बट्टा क्या होगा, जिसने अट्ठाईस प्रतिशत करा है, ऑप्शन चार सही आंसर हो जाएगा। एग्जाम्पल से भी निकाल सकते हो। पहली बार बीस प्रतिशत छूट के साथ हुआ बीस बटे सौ, दूसरी बार फिर दस प्रतिशत छूट हो गई है तो दस बटे सौ, ऐसे करके भी निकाल सकते हो। दो जीरो कटी है, ये दो जीरो से सॉरी बचा हुआ अमाउंट निकालना है ना, अस्सी हो गया, यहाँ ये नब्बे हो गया है, दोनों जीरो कटी, ये दो से दो कटा, आठ नहीं में बहत्तर, सौ की वस्तु कितने में मिली, बहत्तर रुपए में मिली, तो कितनी छूट प्राप्त हो गई है, अट्ठाईस प्रतिशत छूट प्राप्त हुई है। क्योंकि अभी आंसर करना ही है हमें। यहाँ x की वैल्यू जीरो से तो बड़ी है लेकिन एक से छोटी है, तो बताओ इन चारों संख्याओं में संख्या कौन सी बड़ी है। तो x की जगह कोई भी वैल्यू रख के देख लो, पॉइंट पाँच आसान है, इसको रख के देख लेते हैं तो आप सबका ऑप्शन एक सही आंसर आता कि ऑप्शन एक सबसे बड़ी वैल्यू है। चार क्रमागत संख्याएं ए बी सी डी जिनका औसत उनचास पॉइंट पाँच है, बी और डी की गुणा बतानी है। तो यहाँ पे ए कितना आ जाएगा आपका अड़तालीस, बी कितना आ गया उनचास, सी कितना आएगा पचास और डी कितना आ जाएगा इक्यावन। तो उनचास और इक्यावन की मल्टीप्लाई करवाओगे तो चौबीस निन्यानवे सही आंसर होगा। उसके बाद है अठारह सेंटीमीटर भुजा वाले एक लकड़ी के ठोस घन में से तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन काटे जा सकते हैं, तो दो सौ सोलह काटे जा सकते हैं। उसके बाद एच सी एफ लेना था, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। यहाँ दो की पावर दो है, यहाँ दो की पावर तीन है, यहाँ दो की पावर चार है, तो कॉमन क्या आया दो की पावर दो, यहाँ तीन की पावर तीन, तीन की दो पावर और तीन की पावर चार, तो कॉमन क्या आया जो सबसे मिनिमम है तीन की पावर दो, पाँच की पावर पाँच है, पाँच की पावर दो है, पाँच एक है, तो यहाँ पे पाँच, बस ये एच सी एफ हो गया, ऑप्शन दो सही होगा। रूट थ्री की वैल्यू दे रखी है, रूट टू की वैल्यू दे रखी है, वन अपॉन निकालना है। पहले तो हर का परिमेयकरण कर सकते हो आप लोग यहाँ से, बीच वाला साइन चेंज करके उसी से ऊपर मल्टीप्लाई उसी से नीचे, और जब ऐसा करोगे नीचे तो एक बचेगा, ऊपर बचा root three minus root two, यानी केवल इन दोनों को माइनस करना है, तो पॉइंट तीन सौ अठारह आंसर हो जाएगा। एक कार्य का एक बटे तीन पाँच भाग में कर सकता है, तो एक काम पूरा कितने दिन में करेगा, पंद्रह में। बी दो बटे पाँच भाग दस दिन में कर सकता है, तो बी काम को कितने दिन में पूरा करेगा, पच्चीस दिन में। पंद्रह और पच्चीस कैल्शियम पिचहत्तर, टोटल काम कितना हुआ पिचहत्तर। ए की एफिशिएंसी पंद्रह पाँच पिचहत्तर, बी की एफिशिएंसी पच्चीस तीन पिचहत्तर, ए और बी दोनों मिल जाएंगे तो टोटल काम कितना कर देंगे एक दिन में आठ, काम करवाना कितना है पिचहत्तर, तो पिचहत्तर बटे आठ सही आंसर होगा, यानी आठ नहीं में बहत्तर बचा तीन, तो नौ सही, तीन बटे आठ सही आंसर होगा।
किस देश ने 2023 में भारत से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता प्राप्त करी है? तो ब्राजील सही हो जाएगा। राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की स्थापना 1959 में होती है और स्वतंत्र अकादमी के रूप में 1975 में आ जाता है, तो ऑप्शन चौथा सही होगा। भारत का चंदन राज्य किसे कहा जाता है? कर्नाटक को। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने लखनऊ समझौते पर हस्ताक्षर कब करे थे? तो लखनऊ पैक्ट होता है 1916 में, जिसकी अध्यक्षता कांग्रेस में अंबिका चरण मजूमदार ने करी थी। असहयोग आंदोलन जो है 5 फरवरी 1922 को चौरा चौरी की घटना के बाद जो है महात्मा गांधी के द्वारा 11 फरवरी 1922 को बंद कर दिया गया, तो चौरी चौरा की घटना के बाद। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र में कितनी कार्यात्मक इकाई है? तो द फंक्शनल यूनिट है जो भाई आ, मेरे हिसाब से छः होगा यहाँ पे, लेकिन ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ पे देखते हैं क्या सही आंसर आता है। अगर आपको लगता है कि कुछ और आंसर हो सकता है तो कमेंट कर दीजिएगा, नहीं तो छः आंसर होना चाहिए। 1950 के दशक में चलाए गए नागरिक अधिकार आंदोलन ने जातीय भेदभाव को समाप्त कर दिया। यह आंदोलन कहाँ पे शुरू हुआ था? तो हमने जो है अपने मौलिक अधिकार कहाँ से लिए हैं? यूएसए से। तो सही आंसर भी क्या होगा इसका? यूएसए। रोलेट सत्याग्रह कब होता है? 1919 में होता है। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब होता है? 1930 में, दांडी मार्च के बाद, सिविल डिसोबीडिएंट। तो बी के साथ चार मैच करो, तो बी के साथ चार अगर देखोगे तो केवल चौथे ऑप्शन में दिया गया है। क्षेत्रफल के बाद एशिया के क्षेत्रफल में एशिया के बाद दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका है। कौन सा पक्षी अपना घोंसला नहीं बनाता है? तो कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती है। प्रसिद्ध क्रिकेट क्रिकेट के खिलाड़ी है बेन स्टोक्स, किस देश से है भाई? तो इंग्लैंड के हैं ये। मनरेगा में कितने दिन का काम दिया जाता है? तो एक कानूनी अधिकार है सौ दिन के काम का। हमारा वायुमंडल कितनी मेजर लेयर में विभाजित है? तो पांच मेजर लेयर में विभाजित है, ऑप्शन तीन होगा। वर्ष 2019 के लिए भारत रत्न पुरस्कार जो है वो किसे मिला? प्रणब मुखर्जी, डॉक्टर भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख, ये दोनों ही हैं। अब देखो तीन और चार सही आंसर मानता है या फिर क्या करता है, टीसीएस एनटीए एनटीए का आंसर क्या आता है वो देखना होगा। मध्याह्न भोजन योजना की शुरुआत तमिलनाडु से की गई थी। हरियाणा में पांच पुलिस आयुक्तालय गलत हो गया, सोनीपत नया मिला के टोटल चार हैं अभी। फरीदाबाद में पुलिस आयुक्तालय ये सही है, तो ऑप्शन जो होगा बी सही आंसर हो जाएगा। भाखड़ा प्रणाली में कुल कितनी नहरें हैं? तो ये बिल्कुल इकोनॉमिक सर्वे, आर्थिक सर्वेक्षण से पूछा गया है। भाखड़ा प्रणाली में पाँच सौ इकहत्तर है, जबकि यमुना में चार सौ बहत्तर है। पाँच सौ इक्कीस नहरें सही हो जाएगा। हरियाणा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत कब होती है? तो 8 अप्रैल 2015 को प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत हुई। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री भगवत दयाल शर्मा थे। हरियाणा में पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाली एक वेशभूषा नहीं है, तो शोपली जो है हरियाणा में पुरुषों के द्वारा नहीं, महिलाओं के द्वारा पहने जाने वाली एक वेशभूषा है। हरियाणा राज्य का राज्य फूल कौन सा है? तो कमल, लोटस हो जाएगा।
हरियाणा में प्रशासनिक विभाग डिवीजन कितनी है? छः हैं, तो पहला गलत हो गया। पंचकूला हरियाणा के प्रशासनिक विभाग है, ये भी गलत हो गया, तो पंचकूला में नहीं है, तो ऑप्शन जो होगा हमारा भाई यहाँ पे दोनों ही नहीं है, तो ऑप्शन एक सही होगा। ट्रिपल I T कहाँ पे स्थित है? तो ये सोनीपत में है। हिंदी हरियाणा की राजकीय भाषा है और पंजाबी को दूसरी राजकीय भाषा का दर्जा भी दिया गया, तो दोनों ही आ जाना चाहिए, हालांकि दूसरा इसमें लिखा नहीं हुआ है। हरियाणा का चेरापूंजी किसे कहते हैं? छछरौली को कहा जाता है। माधोगढ़ का प्राचीन किला हरियाणा में कहाँ पे स्थित है? महेंद्रगढ़ में। जीएसडीपी से इस पेपर में भी क्वेश्चन आया, जीएसडीपी हरियाणा की बिहार से भी बेहतर है और उत्तराखंड से भी बेहतर है, तो दोनों ऑप्शन सही हैं, चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। हरियाणा की 2011 के अकॉर्डिंग जनसंख्या दो तिरपन इक्यावन चार सौ बासठ और अब दो नवासी के आसपास, तो ये दो से तीन के बीच में हो जाएगी, ऑप्शन तीसरा। पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन की दिशा में प्रयासों की मान्यता हेतु किसके नाम पर हरियाणा सरकार ने पुरस्कार दिया? दर्शनलाल जैन के नाम पर शुरू किया है। वीरेंद्र सहवाग की क्रिकेट अकादमी पूछिए कहाँ पे स्थित है? झज्जर में। चरखी दादरी के साथ किस राज्य की सीमा नहीं लगती है? तो चरखी दादरी के साथ हिसार की सीमा नहीं लगती है। एनएसजी क्या है? एनएसजी सीएपीएफ के तहत आता है? हाँ बिल्कुल है। क्या एनएसजी रक्षा मंत्रालय के तहत आता है? नहीं, ये गृह मंत्रालय के तहत आता है। तो केवल ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा भाई, ऑप्शन दूसरा। हरियाणा में लगभग सामुदायिक विकास के केंद्र कितने हैं? तो 130 से 140 के बीच हो जाएंगे कम्युनिटी डेवलपमेंट ब्लॉक। फतेहाबाद ये पहले पूछ लिया है एनटीए ने, एक लाट की मस्जिद, दूसरा हुमायूं की मस्जिद। योगेश्वर दत्त का संबंध किससे हो गया है? तो कुश्ती से है योगेश्वर दत्त का संबंध। लूर शब्द का अर्थ क्या है? लूर जो है ये बालिका गर्ल से संबंधित हो गया, ऑप्शन दो। ब्रह्म सरोवर कहाँ पे है? कुरुक्षेत्र में। इब्राहिम लोदी का मकबरा कहाँ पे है? पानीपत में स्थित है। स्काई लार्क कहाँ पे हो गया दोस्तों? ये पानीपत में है। पहले के साथ चार ऑप्शन मैच करो, तीसरे पे आंसर पे आ जाओ। हरियाणा जो है वो दिल्ली को तीन ओर से घेरे हुए है, तो किस दिशा से दिल्ली के हरियाणा नहीं है? पूर्व में नहीं है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ अपने साइंस के क्वेश्चनों पे। बड़े स्तर पर अनाज का भंडारण किसमें किया जाता है? तो large scale storage of grain is done in किसमें होना चाहिए भाई? सिलस एंड ग्रेनरीज, ऑप्शन तीन हो जाना चाहिए। Pathogens are microbes which spoil food, दूसरा हो जाएगा। ये बहुत आसान है भाई, अट्ठासी नंबर, ये सबका सही होगा। ह्यूमन बीइंग सांस कहाँ से लेते हैं? तो लंग्स से। एक के साथ दूसरा ऑप्शन मैच कराओगे तो दूसरा ऑप्शन ठीक हो जाएगा। एंटीबायोटिक वाले में एरिथ्रोमाइसिन हो जाएगा भाई, ऑप्शन एक जिसका है आंसर वो सही आंसर किया उसने। Which of the following food item gives blue black colour with iodine? तो आयोडीन के साथ कौन सा ब्लू ब्लैक कलर देता है? तो स्टार्च हो जाएगा। Process of loosening and turning of the soil is called tilling हो जाएगा भाई, ऑप्शन दो। एनोडाइजिंग एक प्रोसेस है forming a thick oxide layer of aluminium.
पेस्चराइजेशन का मतलब होता है 70 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 15 से 30 सेकंड के लिए दूध को गर्म करना और एकदम से फिर ठंडा कर देना, ऑप्शन एक। The minimum distance required by a normal human eye to see the object clearly 25 centimetre हो जाएगा। कंडेंसेशन का मतलब क्या होता है? ठंडा होने से मतलब है जल का वाष्प में परिवर्तन, conversion of water into vapour, गर्म करना हो गया है। पेट्रोल का इवोपरेशन भी हो गया, नहीं। सैंड फ्रॉम वाटर से अलग करना, नहीं। Conversion of water vapour into liquid में, मतलब ठंडा हो रहा है ना वो। मिरर जो है क्या करता है भाई, ये प्लेन मिरर अगर है तो इस डायरेक्शन से लाइट आ रही है तो उसको यहाँ पे भेज देगा, तो इसको बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। टाइफाइड एक बैक्टीरियल डिजीज है। डार्क कलर के ऑब्जेक्ट जो है वो एब्जॉर्ब करते हैं ज़्यादा अमाउंट में हीट को और लाइट को, तो ऑप्शन दो होगा। और यहाँ पे अगर देखोगे आप सब तो लीवर जो है वो बाइल जूस से संबंधित हो गया है, तो पहले सी के साथ एक मैच करवाना है आपको यहाँ पे जो दूसरे ऑप्शन में दिया गया है, ठीक है। तो ये वाला आपका ऑप्शन जो होगा इसका सही आंसर हो जाएगा। तो हम लोगों ने फटाफट से यहाँ से इनका सॉल्यूशन कर लिया है भाई, और अपना स्कोर आप सब कमेंट कर सकते हैं। आपको all the very best, thank you.